हलो स्टुडेंट इसके पहले मैंने मैथेमेटिक्स का जो टर्मिनल एक्जाम और एन्युवल एक्जाम का कोश्चन्स पेपर का फॉर्मेट डिया था और आपको पता ही कि इस साल में 2020 में है ना फेपर वारी मार्च में एक्जाम है महाराष्ट्र स्टेट्मन गौर्बंट की कि उसमें हम लोगों को कौन सा चप्टर कितने मार्च के लिए कौन से चप्टर पर कितना विटेद देना है और अब एक बात धान में रखना है कि आप काम कर सकते हो कि यहां पर कुछ चप्टर को ड्रॉप कर सकते हो मतलब अगर आपकी पूरी पड़ाई नहीं हुई तो का कर सकते हो कोई चप्टर को ड्रॉप कर सकते है क्यों कि इसलिए हमाने क्वेशन पर का फार्मेट देया है कि option में क्वेशन ज्यादा आते हैं मतलब जैसे C section में आपको बारा कोश्चन दे वाले 8 सौल करना है section C में 8 कोश्चन से 12 सौल करना है B में वही है C में वही D में भी है मतलब option जादा है इसलिए आप कोई chapter को अगर बहुत ज्यादा हार जाता है और कम mark के लिए उसको डॉप कर सकते कोई problem नहीं होगे as per my view आपका view अलग हो सकता मैं नहीं बता रहा हूं मैं कोई compulsory नहीं बता रहा हूं आपको चाते हो तो अगर पढ़ाई नहीं पर रही होता है सबको पता है चलो तो चाप्टर वाइड डिस्ट्रिबिशन सब मार्क विद ऑप्शन और ये क्लास 12 के लिए बच्चो वास 12 के लिए है ओके मैं सब्जेट के लिए mathematical logic मैं स्टार्ट करने जा रहा हो देखो यह मार्से विद ऑप्शन से यह मार्से विद ऑ कर लो अच्छी तरह से टिगनोमेटरिक फउंच्चन 7 मार्क विद ऑप्शन 10 मार्क वह बहुत बढ़िया बहुत ज्यादा मार्स है इसके बाद में पेर ओफ स्ट्रेट लाइन 4 मार्क विद ऑप्शन 6 मार्क वेक्टर पाथ मार्क विद ऑप्शन 7 मार्क 3 dimensional geometry 4 mark with option 5 mark line के लिए 4 mark with option 5 mark plane के लिए 4 mark with option 5 mark LPP 3 mark और with option यहाँ पे 4 mark के लिए ये चाप्टर से continuity है 4 mark with option 6 mark difference है आपको 6 mark with option 8 mark application of derivative 6 mark with option 8 mark indefinite integration जो है 6 mark with option 9 mark ज्यादा है with option देखो यहाँ पे ज्यादा marks आरे तो धान देना इस तरफ definite integration and its application 6 mark with option 8 mark differential equation के लिए 5 mark with option 7 mark के लिए probability distribution है 3 mark with option 5 mark binomial distribution है 3 mark with option 5 mark तो total 80 mark का paper होगा with option अपको 112 mark मतलब अपको 32 mark का यहाँ पे options ज्यादा देगे वाले 32 marks ठीक है तो इस थ्रू आप अपना plan बना दो अपको करना क्या है कौन से चप्टर अच्छे बनाना है क्या नहीं है कौन सा हड जाता है बहुत ज्यादा मत छोड़ो लेकिन आप एक दो चप्टर को ड्रॉप कर सकते है करना है तो पढ़ाई तो पूरी करना है लेकिन आपको लगता है कि नहीं यार मुझे यह आ रहा नहीं है उसको पकड़ के मत रखो जो easy easy लगते वो पहले कर लो जो hard लगते उसको last में करो नहीं हुए तो नहीं हुए कोई प्राब्लम नहीं आएगी मिनिमा हम 80 में से 70 75 नंब़ सकते तो बी मतलब कोई चप्टर को ड्रॉप करते वे बी 70 75 तक बोर्ड में 80 में से बोर्ड में बच्चो मेरे तरफ से अपको पढ़ाई के लिए best luck and thanks for watching this video.